हाई ट्रेंट्स मैंने भी नियक पर फिर स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल माईन सेलूप में दोस्तो अगर आप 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 आनलाइन इंस्टेंग परसनल लोन सेर्ज कर रहे हैं तो आज किस वीडियो में कंप्लीट बने रहे हैं क्योंकि आज किस वीडियो में मैं आपको एक कैसे organization के बारे में बताने वाला हूँ जहां से आप instant personal loan up to 15 lakhs तक का जो है ले सकते हैं 37 इस organization के मदर से और भी financial jury services जो है इस organization के मदर से आप avail कर सकते हैं और आज किस वीडियो में हम एक बहुत important topic के उपर बात करेंगे आज के date में अगर आप online instant personal loan search करते हैं तो बहुत सारे results आपको सामने में दिखाई देते हैं या फिर अगर आप YouTube पे search करें या आप Google के उपर search करें वहाँ पे आपको बहुत सारे results दिखाई देते हैं और आपको ये समझना बहुत मुश्किल हो जाता है आपके लिए कि कौन से organization में instant personal loan के लिए apply करें और वहाँ से हमें loan मिल जाए क्योंकि बहुत सारे ऐसे organization है जो आपसे processing fee पहले चार्ज करते हैं मैं सबकी बात नहीं करता हूँ बहुत सारे ऐसे organization है जो आपको processing fee जो है चार्ज करते हैं और आपको वहाँ पे इंस्टेंट loan प्रोवाइड करते हैं ऐसे बहुत सारे fake organization भी है जहाँ पे आपसे processing fee पहले चार्ज किये जाता है और आपको loan जो है वहाँ से नहीं मिलता है फिर आप अपने जो दिया है वो आपको return भी नहीं होता है तो वीडियो में बने रही है बहुत सारी information आज के इस वीडियो में मैं आपको provide करने माद हूँ दोस्तो वीडियो में आगा बढ़ने से पहला आप सभी से request है मेरा कि अगर आपने अभी तक माईंसर वोग यूटूब चैनल को subscribe नहीं क्या है तो प्लीज आप इस हैसे ही interesting वीडियो को देखने के लिए चैनल को subscribe कर सकते हैं और शांती चांत notification के लिए bell icon को प्रेस करिएगा उसी यह होगा जब कभी इस चैनल को उपर आप सभी के लिए कोई नई वीडियो पुब्लिस होगी उसकी notification डिरेक्टी आपके phone के उपर आपको मिल जाएगी और आप उस notifications के जड़िए my answer book YouTube चैनल की सभी नई वीडियो को असानी से देख पाईएगा दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया अगर आप instant personal loan search कर रहे हैं online तो आज के इस वीडियो में एक essay organization के बारे में मैं आपको detail में बताने वाला हूँ जहाँ पे आप online जो है apply कर सकते हैं और आपको instant personal loan up to 15 lakhs तक का असानी से मिल जाएगा लेकिन उससे पहले एक और topic के उपर बात करेंगे आज के रिट में जैसा कि मैंने आपको बताया बहुत सारे online results आपको मिलेंगे अगर आप search करेंगे instant personal loan online दोस्तों यहाँ पे आपके लिए यह समझना बहुत ही मुश्किल हो जाता है कि आप अगर किसी organization में personal loan के लिए apply कर रहे हैं अगर वो organization आप से processing free पहले charge कर रहा है तो वो loan आपको देगा या कि नहीं देगा दोस्तों यहाँ पे अगर आप कहीं पे भी किसी organization में instant personal loan के लिए apply करें तो वो आप से processing charge जरूर लेगा दोस्तों यहाँ पे समझने वाली बात यह है जो organization आपको real में instant personal loan प्रोवाइड करता है अगर वो directly loan प्रोवाइड करता है तो आपको processing fee आपके loan amount से deduct करके और बाकी का amount आपके account में disperse कर दिया जाता है अगर कोई third party organization है चुकि वो online उसका बहुत सारा expense जा रहा है और वो अपने users से ही चार्ज करता है अपने stability के लिए तो इसके लिए आपसे वो पहले चार्ज करता है registration या फिर किसी और चीज को लेके और आपको instant personal loan की हुई होती है तो यह एक सही तरीका है loan लेने का online यहाँ पर बहुत सारे ऐसे organization है जो आपसे processing fee जो है directly charge करते हैं पहले आपके loan लेने से पहले आपसे processing fee पहले चार्ज करते हैं और आपको जो कि लोन लेना होता है बहुत ज़्यादा जूर्वत होता है आप उन्हें processing fee असा online instant personal loan apply करें और से वहाँ पर processing fee अगर पहले मांगा जा रहा है तो उस company के बारे में complete study कर लिजे मैं आपको एक छोड़ा सा point बताता हूं अगर किसी company के बारे में आपको detail में पता करना है तो सबसे पहले यह देखे कि यह organization जो है registered है कि नहीं है यह कैसे देखेंगे आपकी registered है यह नहीं है तो छोड़ा से एक्जांपल उनके एवाउटर्स में या फिर कॉंडेक्टर्स में उस company का अगर वो company private limited है या फिर किसी और concern में वो company है तो वहाँ पर आपको उनका registration number उनके website पर जरूर दिखाई जएगा और आप internet के जडिए उस company के बारे में online जो है बहुत सा Friends ऐसी बहुत सारी organization है जो आपसे amount पहले लेती है लेकिन आपको loan वहाँ से जरूर मिलता है यह था एक छोड़ा सा तरीका आपको अगर processing fee पहले देना होता है तो आप complete study कर लिजिए उस company के बारे में So Friends आप बात करते हैं इस organization के बारे में दोस्तों इस organization का नाम है जैसा की skin के आप उपर आप देख रहे है URL Earn Wealth Solution इसका URL आपके skin के उपर सामने में है आपको इस URL की मदद से इनके website के उपर जाना है और वहाँ पर complete detail आप देख सकते हैं यह company instant personal loan के अलावा बहुत सारे loan segment पे जो है काम करती है साथी साथ आपको finance related services भी जो है यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी यहाँ पर आज के इस video में इस organization के बारे में सिर्फ और सिर्फ instant loan के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ आने वाले time में अगर आपको जो है चाहिए होगा तो और भी detail इस company के ब professional को ही loan provide कर रही है अगर आप एक self-employed हैं तो आप इस video को ignore कर सकते हैं या फिर अपने किसी friends और relatives को जो salary professional है और उन्हें loan की requirement है तो आप उन्हें जो है यह वीडियो जो है share कर सकते हैं ताकि उनको information जो है मिलता है और loan वो असानी से ले पाए तो friends जैसे कि मैंने आपको पता चाहिए आप एक salary professional है तो आपकी minimum salary जो है 15,000 जो है होना चाहिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आप बात करते हैं यहां पर आपको documentation क्या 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 करना होगा दोस्तों इस organization में loan के लिए apply जब करेंगे तो आपको online completely documentation करना होगा इस organization में loan के लिए आपको अपना ID address proof इसक company के अगर आप चाहें तो living later यहां पर upload कर सकते हैं और आपको यहां पर salary slip भी upload करना होगा तो friends इन सारे documents के बाद आपका अगल civil score बहुत अच्छा है या फिर ठीक ठाक है तो आपको यहां से instant personal loan जो है मिल जाएगा अब दोस्तों जो भी document आप यहां पर submit कर रहे हैं उनके activity क recording आपको eligibility जो है मिलती है कि आपको कितना जो है loan यहां से मिलने वाला है तो friends इनके website में कहीं पर भी यह mention नहीं है कि अभी यह organization किसके city में जो है loan सर्व कर रही है तो जैसे कि इनके उपर आप देख पा रहे हैं इस contact detail के उपर जो है आपको contact करना है loan लेने से पहले कि यह company आ यह company आपको directly जो है loan या फिर कोई भी services आपको provide नहीं करती है यह third party solution यानि कि consultant करती है जैसे के screen के उपर आप देख पा रहे हैं इन सारे loan provider से इनोंने जो है tie up कर रखा है और आपको इनके थ्रू जो है loan provide की रहती है ऐसे आप जोस्तों जैसे के screen के उपर आप देख पा रहे इन सारे loan providers में से बहुत सारे loan provider से आप directly loan लिये हुए होंगे या फिर इन loan provider को आप जो है जरूर जानते होंगे तो friends यह था छोड़ा सा update आप सभी के लिए earn wealth solution के बारे में अगर आपको in future instant personal loan के requirement है और आप इस organization में loan के लिए apply करना चाहते हैं तो पहले completely study कर लिजे अपनी eligibility और documentation के बारे उसके बाद ही आप जो है loan के लिए apply करिए अज किस video में बस इतना है अगर यह video आपको पसंद आएक हो तो please इसे like करिए अपने friend को share करिए और ऐसे ही interesting video को देखने के लिए चैनल को subscribe कर सकते हैं इस video से related आपके मन में अगर कोई भी query हो तो please मुझे comment box में जो है जरूर लिखेगा ताकि मैं आपके questions को answer कर पाऊं जिलत